हेलो दोस्तों, welcome to study universe, Madhya Pradesh के number one channel for daily current affair के इस वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज है 16 जून 2019 और ये हमारी 177वीं क्लास है। 12 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इन क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी हम आपको बताते हैं, तो वो भी आपको याद रखनी है। दोस्तों, अगर आपको एमपी जीके और करंट अफेयर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम जाती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, हम आपके आंसर जरूर करेंगे। चलते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पर। हाल ही में किसे ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है अमिताभ घोष। हाल ही में अमिताभ घोष को ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। दोस्तों, प्रसिद्ध अंग्रेजी लेखक हैं अमिताभ घोष और इन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार 2018 प्रदान किया गया है। इस सम्मान के लिए पश्चिम बंगाल के पूर्व राज्यपाल गोपाल कृष्ण गांधी द्वारा यह सम्मान अमिताभ घोष को प्रदान किया गया है। दोस्तों, आपको अमिताभ घोष के बारे में एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट बता दें, ये पुरस्कार जीतने वाले पहले अंग्रेजी लेखक हैं। इससे पहले यह पुरस्कार केवल भारतीय भाषाओं के लेखकों को दिया गया है। दोस्तों, अब बात करते हैं ज्ञानपीठ पुरस्कार की, तो आपको बता दें इसकी स्थापना 1961 यानी 1961 में की गई थी। यह 22 भारतीय भाषाओं में रचना करने वाले साहित्यकारों को यह पुरस्कार दिया जाता है। तो आपको इतना याद रखना है। दोस्तों, चौवनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार यह सम्मान आयोजित किया गया है हाल ही में, तो इतना आपको इस पुरस्कार के बारे में याद रखना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हाल ही में कब अल्बिनिज्म जागरूकता दिवस मनाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है 13 जून। हाल ही में 13 जून को अंतर्राष्ट्रीय अल्बिनिज्म जागरूकता दिवस मनाया गया है। दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय अल्बिनिज्म जागरूकता दिवस हर साल 13 जून को ही मनाया जाता है। इसका उद्देश्य अल्बिनिज्म से प्रभावित लोगों को उनके विरुद्ध होने वाले हमले और भेदभाव के प्रति जागरूकता उत्पन्न करना है। दोस्तों, 2019 में अल्बिनिज्म जागरूकता दिवस की जो थीम है वह है मजबूती से खड़े हुए, यानी इंग्लिश में बोले तो स्टिल स्टैंडिंग स्ट्रॉन्ग। दोस्तों, बात करते हैं अल्बिनिज्म है क्या इसके बारे में। तो दोस्तों, ये एक दुर्लभ और वंशानुगत रोग है। इस रोग से पीड़ित व्यक्ति की त्वचा, बाल और आंखों में आंशिक और पूर्ण रूप से मेलेनिन पिगमेंट नहीं होता है। तो आपको याद रखना है यह दिवस हाल ही में 13 जून को मनाया गया है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
हाल ही में किस अकेडमी ने बाल साहित्य पुरस्कार और युवा पुरस्कार 2019 की घोषणा की है? जिसका सही ऑप्शन है साहित्य अकेडमी। हाल ही में साहित्य अकेडमी ने इन दोनों पुरस्कारों की घोषणा की है। दोस्तों, आपको बता दें, यह दोनों पुरस्कार बाल साहित्य पुरस्कार के लिए 22 लेखकों को और युवा पुरस्कार के लिए 23 लेखकों की सूची जारी की गई है। दोस्तों, आपको कुछ बाल साहित्य पुरस्कार के नाम बता दें जिन्हें यह पुरस्कार दिया गया है। तो बाल्य काव्य पुस्तकों में विजय शर्मा को डोंगरी के लिए, नाजी मुनव्वर को कश्मीरी के लिए और संजय चौबे को संस्कृत के लिए यह पुरस्कार दिया गया है। दोस्तों, वहीं बात करें अगर युवा पुरस्कार की, तो आपको इसके बारे में बता दें, यह 35 वर्ष अथवा इससे कम आयु के लेखकों को प्रदान किया जाता है। काव्य पुस्तकों में अनुज लुगुन को हिंदी, सागर नीरज को कश्मीरी और अनुजा कटटुथु को मलयालम काव्य पुस्तकों के लिए युवा पुरस्कार दिया गया है साहित्य अकेडमी की ओर से। दोस्तों, कुल 22 बाल साहित्य पुरस्कार के लिए और 23 लेखक युवा पुरस्कार के लिए चुने गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य ने भवन निर्माण की ऑनलाइन प्रक्रिया लॉन्च की है? तो इसका सही ऑप्शन है कर्नाटक। हाल ही में कर्नाटक ने भवन निर्माण के लिए ऑनलाइन प्रक्रिया लॉन्च की है। दोस्तों, कर्नाटक के मुख्यमंत्री एच डी कुमार स्वामी ने हाल ही में भवन निर्माण योजना स्वीकृति, भूमि उपयोग परिवर्तन और अन्य ऑनलाइन सेवाओं के लिए वेबसाइट लॉन्च की है। इस प्रणाली को एल बी पी ए एस यानी online land and building plan approval system नाम दिया गया है। तो आपको इसके बारे में इतना जरूर याद रखना है। दोस्तों, अब बात आई है कर्नाटक की, तो आपको मैप में कर्नाटक के बारे में बता दें, मैप में ये जगह कर्नाटक को दर्शाती है। कर्नाटक की स्थापना 1 नवंबर 1956 में की गई थी। गवर्नर हैं वजुभाई वाला। कर्नाटक के मुख्यमंत्री हैं एच डी कुमार स्वामी और कर्नाटक की राजधानी है बेंगलोर। तो दोस्तों, इतना आपको कर्नाटक के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस देश ने अपना स्पेस स्टेशन स्थापित करने की घोषणा की है? तो इसका सही ऑप्शन है भारत। हाल ही में हमारे देश भारत ने अपना स्पेस स्टेशन स्थापित करने की घोषणा की है। दोस्तों, इसरो के चेयरमैन के सिवान ने यह घोषणा की है। भारत 2030 तक अपना अंतरिक्ष स्टेशन स्थापित करने की योजना बना रहा है। दोस्तों, इसका उपयोग भारतीय अंतरिक्ष यात्रियों द्वारा अंतरिक्ष में शोध करने के लिए किया जाएगा। दोस्तों, आपको बता दें, स्पेस स्टेशन एक कृत्रिम आवासीय उपग्रह होता है जिसे अंतरिक्ष में पृथ्वी की कक्षा में स्थापित किया जाता है और यह लगातार पृथ्वी की परिक्रमा करता है। इस स्पेस स्टेशन से अंतरिक्ष यात्री रह सकते हैं और विभिन्न प्रकार के उपयोग भी कर सकते हैं। दोस्तों, एक और इंपोर्टेंट फैक्ट बता दें, अगर भारत अपना स्पेस स्टेशन स्थापित कर लेता है 2030 तक, तो भारत एकमात्र ऐसा चौथा देश होगा जो अपना स्पेस स्टेशन स्थापित करेगा। इससे पहले अमेरिका, रूस और चीन ये तीनों देश स्पेस स्टेशन स्थापित कर चुके हैं और भारत चौथा देश बन जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, Madhya Pradesh में सर्व शिक्षा अभियान की शुरुआत कब की गई थी? तो इसका सही ऑप्शन है 2001 में। Madhya Pradesh में सर्व शिक्षा अभियान की शुरुआत 2001 में की गई थी। दोस्तों, इस अभियान के अंतर्गत 6 से 14 वर्ष के सभी बच्चों को शाला में, स्कूल में दर्ज कराना है। 2007 तक सभी बच्चों को प्राथमिक शिक्षा पूर्ण कराना है। 2010 तक सभी बच्चों को 8 वर्ष की प्रारंभिक शिक्षा पूर्ण कराना है। तो इस सर्व शिक्षा अभियान की शुरुआत 2001 में की गई थी। दोस्तों, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हाल ही के एग्जाम में पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, Madhya Pradesh का एकमात्र हॉकी छात्रावास किस जिले में स्थापित की गई है? तो इसका सही ऑप्शन है नरसिंहपुर। नरसिंहपुर जिले में Madhya Pradesh का एकमात्र हॉकी छात्रावास स्थापित किया गया है। दोस्तों, इस छात्रावास की स्थापना 1991 यानी 1991 में की गई थी। अब बात आई है नरसिंहपुर की, तो आपको कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट नरसिंहपुर के बारे में बता दें। जबलपुर संभाग का एक जिला है नरसिंहपुर। दोस्तों, नरसिंह मंदिर का निर्माण जाट सरदार द्वारा किया गया था। नर्मदा और उसकी सहायक नदियां शक्कर, दूधी, उमर और सीतारेवा नरसिंहपुर जिले में ही प्रवाहित होती हैं। दुमारू घाटी, जहां पर दो शिवलिंग स्थापित हैं, वह भी नरसिंहपुर जिले में ही है। ब्राह्मण घाट, ब्रह्म भगवान की योगशाला, रानी दुर्गावती मंदिर, हाथी दरवाजा, बराह प्रतिमा, ये सभी नरसिंहपुर जिले में ही स्थित हैं। दोस्तों, जोटेश्वर मंदिर भी नरसिंहपुर जिले में ही स्थित है। आपको बता दें, नरसिंहपुर जिले का अरहर दाल उत्पादन में Madhya Pradesh में प्रथम स्थान प्राप्त है। वहीं एक और इंपोर्टेंट फैक्ट दोस्तों बता दें, हिंदी भाषी राज्यों का पहला पूर्णतः साक्षर जिला है नरसिंहपुर। तो दोस्तों, इतना आपको नरसिंहपुर के बारे में जरूर याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, Madhya Pradesh में क्रिकेट का सबसे पुराना क्लब कहाँ स्थापित किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है इंदौर। इंदौर में सबसे पुराना क्लब स्थापित किया गया था। दोस्तों, आपको बता दें, इस क्लब का नाम पारसी क्लब है और इसकी स्थापना 1890 में Madhya Pradesh के इंदौर में की गई थी। दोस्तों, अब बात करते हैं इंदौर की कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट की। तो आपको बता दें, राज्य की व्यावसायिक राजधानी के नाम से मिनी मुंबई, इंद्रपुर, अहिल्याबाई नगरी और होलकर राज्य की राजधानी के नाम से इंदौर को जाना जाता है। चंबल, शिप्रा और खान प्रमुख नदियाँ हैं इंदौर की। दोस्तों, देश का एकमात्र शहर है जहाँ आईआईएम 2003 में और आईआईटी 2008 में स्थापित की गई थी। दोस्तों, गेहूँ अनुसंधान केंद्र और प्रदेश का एकमात्र डेंटल कॉलेज यहीं पर स्थापित किया गया है। राला मंडल वन्यजीव अभ्यारण्य इंदौर में ही स्थित है। दोस्तों, Madhya Pradesh वित्त निगम मुख्यालय भी इंदौर में ही स्थित है। तो दोस्तों, इतना आपको इंदौर के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, Madhya Pradesh में सड़कों का सर्वाधिक घनत्व किस जिले में है? तो इसका सही ऑप्शन है सतना। सतना जिले में Madhya Pradesh में सड़कों का सर्वाधिक घनत्व है। दोस्तों, आपको कुछ और इंपोर्टेंट Madhya Pradesh की सड़कों से जुड़े बता दें तो Madhya Pradesh की राष्ट्रीय राजमार्गों का चौराहा ब्यावरा को कहा जाता है। Madhya Pradesh का सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग एन एच सेवेंटी सिक्स यानी एन एच छिहत्तर है। दोस्तों, Madhya Pradesh में सबसे कम सड़क घनत्व वाला जिला है श्योपुर। Madhya Pradesh में गुजरने वाले राष्ट्रीय राजमार्गों की संख्या 22 है। तो इतने इंपोर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों आपको एक ही वीडियो मिल जाते हैं, तो आप ये वीडियो बहुत गौर से जरूर देखा कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस खिलाड़ी ने सबसे बड़े बल्ले का अनावरण किया है? तो इसका सही ऑप्शन है कपिल देव। हाल ही में क्रिकेटर कपिल देव ने दुनिया के सबसे बड़े बल्ले का अनावरण किया है। दोस्तों, हाल ही में कपिल देव ने चेन्नई में 50 फीट लंबे और 6600 किलोग्राम की सबसे लंबे बैट का अनावरण किया है। यह bat Guinness book of record में शामिल किया जाएगा। दोस्तों, इतना इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, आपको जरूर याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा राज्य हाल ही में शिक्षकों का ऑनलाइन तबादला सिस्टम शुरू करेगा? तो इसका सही ऑप्शन है हमारा Madhya Pradesh. Madhya Pradesh राज्य हाल ही में शिक्षकों का ऑनलाइन तबादला सिस्टम शुरू करेगा। दोस्तों, Madhya Pradesh में दो दशमलव सात जीरो लाख यानी दो लाख सत्तर हजार टीचर्स के लिए तबादला नीति लागू की गई है। दोस्तों, आपको एक और इंपोर्टेंट फैक्ट बता दें, हाल ही में आईएएस आईपीएस तबादले किए गए, इसके बाद अब बारी आ गई है टीचर्स की। Madhya Pradesh में यही खेल चल रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में वर्ल्ड हॉकी सीरीज किसने जीती है? तो इसका सही ऑप्शन है हमारा देश भारत। हाल ही में हमारे देश भारत ने वर्ल्ड हॉकी सीरीज जीती है। दोस्तों, भारत ने हाल ही में साउथ अफ्रीका को हराकर यह सीरीज जीती है। दोस्तों, एक और इंपोर्टेंट फैक्ट बता दें, यह सीरीज साउथ अफ्रीका को हराकर भारत ने चवालीसवीं जीत हासिल की है। दोस्तों, आपको एक और इंपोर्टेंट फैक्ट बता दें, यह जो सीरीज हासिल की है भारत ने साउथ अफ्रीका की जीत पर, यह पुरुष वर्ग में की है। वहीं अगर भारत की बात करें महिला वर्ग की, तो महिला वर्ग में उरुग्वे को हराकर महिलाओं ने वर्ल्ड हॉकी सीरीज जीती है। तो ये दोनों क्वेश्चन इंपोर्टेंट बन जाते हैं, आपको याद रखने हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं प्रीवियस डे के क्वेश्चन की। तो कल का क्वेश्चन था, मध्य प्रदेश ऊर्जा विकास निगम का प्रबंध संचालक हाल ही में किसे बनाया गया है? जिसका सही ऑप्शन था राजीव रंजन मीणा। हाल ही में राजीव रंजन मीणा को मध्य प्रदेश ऊर्जा विकास निगम का प्रबंध संचालक बनाया गया था। दोस्तों, आज के क्वेश्चन की बात करें तो आज का क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा मेला छतरपुर जिले में लगता है? तो इसका आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में दें, हम आप आंसर का इंतजार करेंगे। तो दोस्तों, आप हमारे चैनल स्टडी यूनिवर्स को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कल हम आपके साथ फिर मध्य प्रदेश और वर्ल्ड के इंटरेस्टिंग फैक्ट को लेकर हाजिर होंगे। पर्यावरण को देखते हुए दोस्तों, आप हफ्ते में कम से कम एक या दो पेड़ अवश्य लगाएं, उनकी देखरेख भी जरूरी करें। तो आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार, have a nice day.